फ्रेंड्स, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है, उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुलेगा और यहाँ से आप किचन के सारे प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट हैं, अच्छे प्राइस में है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे किचन में जो भी प्रोडक्ट यूज़ होते हैं ना, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको अवेलेबल हैं। यहाँ पे आप जो अलग से आपको कुछ देखना है तो वो सर्च करके भी आप देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। और किचन के अलावा काफ़ी और भी प्रोडक्ट हैं जो जिनकी ज़रूरत हमें पड़ती है, वो भी आप यहाँ से ख़रीद सकते हैं। काफ़ी अच्छी अच्छी क्वालिटी के बर्तन हैं, डिनर सेट हैं, किचन में यूज़ होने वाले काफ़ी प्रोडक्ट हैं। और साथ में आप कपड़े वगैरह भी यहाँ से ख़रीद सकते हैं, साड़ी, सूट, कुर्ती, तो हर चीज़ यहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेगी, आपके सामने भी है और जो चाहें आप उसे सर्च करके ख़रीद सकते हैं। और मैं मेरे किचन में जो भी प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ वो मैं यहीं से परचेज़ करती हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके विज़िट ज़रूर करिएगा। Hi friends, welcome back to the channel. मैं हूँ श्वेता सिंह और आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ kesar lassi की recipe, जो कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। lassi तो अलग-अलग फ्लेवर की बनती है, तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी kesar lassi की recipe. और मेरे चैनल पे और भी अलग-अलग फ्लेवर की recipe है lassi की, तो उसे चेक ज़रूर करिएगा। और आप सबसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अभी ये जो कोरोना का टाइम चल रहा है उसमें बहुत सी प्रॉब्लम हो रही है और ये बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो रहा है, तो मेरी आप सबसे ये रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अपने घर पे रहें, बहुत ही ज़रूरी काम हो तभी बाहर निकलें। अपने हाथ को हमेशा वॉश करते रहें, सैनिटाइज़ करते रहें, मास्क लगा के रखें, अपने और अपने फैमिली का पूरा ध्यान रखें। इसको बिल्कुल भी लाइटली मत लीजिए आप सब। बहुत ज़्यादा केस बढ़ रहे हैं, बहुत प्रॉब्लम हो रही है। तो और जो भी हमारे गवर्नमेंट के प्रोटोकॉल हैं उसे फॉलो ज़रूर करें और प्लीज़ घर पे रहें, बेवजह बाहर ना निकलें और जो बेवजह की अफवाहें हैं उससे बचें। तो चलिए kesar lassi बनाना स्टार्ट करते हैं और वीडियो अच्छी लगेगी तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है दही। दही मैं एक कप ली हूँ, घर की फ्रेश दही है। साथ में हमें चाहिए शक्कर। शक्कर हम अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। और थोड़ा सा इलायची पाउडर लिया है, थोड़े से काजू बादाम को काट लिया है, केसर वाला दूध लिया है दो से तीन चम्मच और दो चम्मच के लगभग घर की फ्रेश मलाई है। आप लिक्विड केसर का भी यूज़ कर सकते हैं जो आजकल मा-, मार्केट में मिल रहा है। मैंने केसर को गर्म दूध में डाल के भिगा लिया था तो इसका कलर बिल्कुल आ गया है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक जार लिया है और उसमें मैं डाल दूंगी दही।
और दही डालने के बाद बारी-बारी से सारी चीज़ों को हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं इसमें दही डाल रही हूँ। दही मैंने घर की जमाई हुई ली है और शक्कर अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने के बाद इसमें हम डालेंगे केसर। तो ये केसर वाला दूध हम इसमें डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। मैं इसमें काजू और बादाम ऐड की हूँ बारीक काट के, और थोड़ा सा मैंने गार्निशिंग के लिए रख दिया है। और अब इसे हम अच्छे से ब्लेंड करेंगे। और ये आप देख सकते हैं मैं इलेक्ट्रिक ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही आसान होता है और इससे हमारा काम बहुत ही जल्दी जल्दी फटाफट से हो जाता है। और फ्रेंड्स, मैं जो भी प्रोडक्ट अपने वीडियो में यूज़ करती हूँ उसे ख़रीदने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है, वहाँ पे जाके लिंक के थ्रू आप इसे ख़रीद सकते हैं। आपको जो भी प्रोडक्ट पसंद आए, जैसे कि ये अभी आप इलेक्ट्रिक ब्लेंडर देख रहे हैं, इसे ख़रीदने के लिए भी आप लिंक पे क्लिक करके वहाँ से सर्च करके किचन के काफ़ी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। उसके साथ में आप कपड़े वगैरह, ब्यूटी प्रोडक्ट, अगर आप अपने घर को डेकोरेट करना चाहते हैं तो वो सारी चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल है। साथ में आपको मास्क, सैनिटाइज़र, अपने प्रिकॉशन के लिए जो चीज़ें चाहिए होगी सारी वहाँ पे मौजूद है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं lassi हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो अब मैं फटाफट से इसे ग्लास में सर्व कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक ग्लास रखा है और मैं इसमें डाल दूँगी। और कलर आप देख रहे हैं कितना ज़्यादा अच्छा कलर आया है, पूरा केसर का फ्लेवर भी है, कलर भी है। और अब मैं इसमें थोड़ी सी मलाई डाल के इसे गार्निश करूँगी, क्योंकि बिना मलाई के lassi तो अधूरी होती है। तो यहाँ पे मैं घर की ही मलाई यूज़ कर रही हूँ, जो कि lassi में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। साथ में थोड़े से काजू बादाम से इसे गार्निश कर देंगे और ऊपर से थोड़े से हम इसमें केसर के धागे भी डालेंगे, जिससे कि इसका लुक और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और केसर की lassi है तो केसर से गार्निश करना तो बनता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा केसर के धागे भी इसमें लगा दी हूँ, डाल दी हूँ ऊपर से। तो ये आप देख सकते हैं हमारी kesar lassi बनके तैयार है, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, सबको बहुत पसंद आती है। और इसे बनाना बहुत ही आसान है, क्योंकि जब भी हम कहीं बाहर जाते हैं तो अलग-अलग फ्लेवर की lassi पीते हैं और अभी तो हम लोग कहीं नहीं जा रहे हैं और जाना भी नहीं चाहिए, तो फिर आप घर बैठे बाहर की चीज़ों का भी मज़ा ले सकते हैं। और ये recipe को फॉलो करिए, आपको पसंद आएगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये lassi कैसी लगी। और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो, कोई भी recipe डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सब तक पहुंचती रहे। और अगर आप कोई भी किचन के या कोई भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, घर बैठे ढेर सारी शॉपिंग करना चाहते हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है, लिंक पे क्लिक करके आप घर बैठे ढेर सारी शॉपिंग कर सकते हैं। और बस इस बात का ध्यान रखिए कि ज़्यादा से ज़्यादा घर पे रहिए, अपने गवर्नमेंट के जो प्रोटोकॉल है उसे फॉलो करिए, अपनी और अपनी फैमिली का ध्यान रखिए। ये मेरी रिक्वेस्ट है आप सबसे फिर से एक बार, प्लीज़ इसको बिल्कुल भी लाइटली मत लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care, thanks for watching.